आपका स्वागत है Art-gyan-kala में। दोस्तों इस वीडियो में आपको मिलेगा भारतीय कला का कालिक जो वर्गीकरण हुआ, यानी प्रारंभिक काल, शास्त्रीय काल, पूर्व मध्य काल और आधुनिक काल, इन सभी के बारे में और साथ ही साथ भारतीय कला की प्रमुख विशेषताओं के बारे में बताया जाएगा। तो इससे पहले वाले वीडियो में भारतीय कला का जो इतिहास से रिलेटेड सारे तथ्य रहते हैं या भारतीय कला क्या है वो सारी चीज़ें बताई गई हैं। तो उसके बाद ये वीडियो आपके बीच आया है और ध्यान से देखिएगा तो इसमें आपको मिलेगा कि भारतीय कला का कालिक वर्गीकरण। तो भारतीय कला को प्रायः चार भागों में वर्गीकृत किया गया है। तो दोस्तों इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाएं और मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है। और साथ ही साथ फेसबुक पेज पर भी ज्वाइन हो जाइए और टेलीग्राम पेज पे, टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना अति आवश्यक है, क्योंकि वहाँ से आपको जैसे भी वैकेंसी आती है सारी नोट्स, सारे क्वेश्चन आंसर वहीं से प्रोवाइड किए जाएंगे। ठीक है, तो आइए पढ़ते हैं प्रारंभिक कला, यानी जो भारतीय कला को चार भागों में वर्गीकृत किया गया है उसमें से प्रारंभिक कला को हम देखेंगे। ठीक है, तो जिसे प्रारंभिक कला में देखेंगे तो जिसे लोक कला भी कहा जाता है। ठीक है, इसे लोक कला कहा जाता है और यह कला का प्राचीनतम रूप है जिसका प्रचलन जनजातीय तथा ग्रामीण लोगों के बीच देखा जा रहा जा सकता है। उनकी संगीत, नृत्य, चित्र, मूर्तियां तथा सजावट के अन्य साजो सामान अभी भी प्राचीन परंपरा से जुड़े हुए हैं तथा उनका कलात्मक पक्ष कमजोर होता है। ठीक है, तो इसके बाद आपको बताएंगे कि जैसे भारतीय कला को प्राचीन प्रायः चार भागों में भाग बांटा गया है, तो प्रारंभिक कला तो हो गया। ठीक है, अब शास्त्रीय कला किसे कहा जाता है उसके बारे में हम देख लेते हैं। ठीक है, और शास्त्रीय कला के साथ साथ हम इसे चीर सम्मत कला, क्लासिकल काल जिसे कहते हैं, तो चीर सम्मत काल कहा जाता है, कला कहा जाता है। तो इसके बारे में देखेंगे तो जो चौथी पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व तक प्रचलित थी, यह कला अपनी भव्यता और कलात्मक उत्कृष्टता के लिए विख्यात रही। मौर्य, कुषाण और गुप्तकालीन कलाएं इसी वर्ग में सम्मिलित हैं। साथ ही साथ पूर्व पूर्व मध्यकाल की कला अगर देखेंगे तो पूर्व मध्यकाल की कला में पूर्व मध्यकाल की कला में जिसका कार्य सातवीं से बारहवीं शताब्दी तक माना जाता है, इस काल की कला में भावात्मक पक्ष भी बहुत कमज़ोर होता है, प्रतीत होता है, और जिसमें स्वाभाविक के स्थान पर, स्वाभाविकता के स्थान पर कृत्रिमता, सजीवता के स्थान पर रूढ़िवादिता की वृद्धि होने लगती है, यद्यपि इसके अपवाद भी दिखाई पड़ते हैं। अब इसी के साथ इसी के साथ आधुनिक काल की कला को देखेंगे, जो बारहवीं शताब्दी के पश्चात की कला है। इस काल की कला में कलात्मक बा, बारीकियां जो है वही झलकती हैं। मुगलकालीन कला इसी के अंतर्गत आती है। आप जानते हैं कि मुगलकालीन कलाएं किस तरीके की कला है, ठीक है। और भारतीय कला की जो प्रमुख विशेषताएं हैं उनके बारे में अब हम देखेंगे। भारतीय कलाओं की प्रमुख विशेषताओं में भारतीय कला की अनेक विशेषताएं ऐसी हैं जो उसे विशिष्ट पहचान प्रदान करती हैं। इन विशेषताओं में निम्नलिखित प्रमुख हैं, यानी पहला है प्रायः धर्म से प्रभावित। तो भारत की आत्मा उसके धर्म में निहित होती है और उसके हर क्रियाकलाप पर धर्म का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। कला की कला भी धर्म से अछूती नहीं है। मूर्तिकला में देवी देवताओं की मूर्तियाँ, चित्रकला में देवी देवताओं के धर्म स्थलों के चित्र, शिल्पकला में मंदिर व देवालय, साहित्य में धर्म ग्रंथों तथा संगीत कला में भजनों एवं स्तुतियों की ही प्रधानता दिखाई देती है। आज की भव जो भयंकर भौतिकवादी जीवन शैली भी है, कला के पक्ष में अपने को संवेदन किया हुआ है, अपने में संयम किया हुआ है, अलग किया गया है। इसलिए कभी-कभी भारतीय कलाकृतियों को हिंदू, बौद्ध, जैन, मुस्लिम आदि वर्गों में वर्गीकृत करने का प्रयास किया जाता है, परंतु इसका यह भी अर्थ नहीं लगा लेना चाहिए कि भारतीय कला लौकिकता से पूर्णतः रहित है। तो प्रतीकात्मकता के भाव से देखें तो भारतीय कलाकृतियों का सूक्ष्म अध्ययन करने पर ज्ञात होता है कि ये कलाकृतियाँ कुछ सूक्ष्म एवं रूढ़ धार्मिक दार्शनिकों भावों को प्रदर्शित करने का प्रयास करती हैं। उदाहरणार्थ में अगर देखें तो मूर्तियाँ, देवा देवताओं के विग्रह का मंदिर, वास्तु पुरुष का, देवगणों की प्रतिमाएं, शुभ शक्तियों की ब्रह्मा विष्णु महेश की त्रिमूर्ति, स्पष्ट सृष्टिकर्ता, पालनकर्ता, संहारकर्ता शक्तियों के प्रतीक। और पारंपरिकता के बारे में देखिए तो जो पारंपरिकता है उसमें भारतीय कला का इतिहास काफ़ी प्राचीन है। अतः भारतीय कलाकार अपने विशिष्ट कला के क्षेत्र की परंपराओं से प्रभावित दिखता है। उसका इस परंपराओं या रूढ़ियों को तोड़ना अत्यंत कठिन रहता है और यद्यप अपवाद स्पष्ट स्वरूप होता है, कुछ कलाकार इसमें अलग कुछ नवीन प्रयोग करने का भी प्रयास करने को देखा जाता है, प्रयास करते रहते हैं। तो भावात्मकता में देखिए तो जो है कि भारतीय कलाकृतियाँ सिर्फ कलात्मक प्रदर्शनी ही नहीं है, बल्कि गहरे भावात्मक लगाव से भी जुड़ी रहती है। उनमें सिर्फ ब्राह्म्य सौंदर्य ही नहीं बल्कि आंतरिक भावात्मक विभक्ति जो है स्फुटित होती है, दिखाई देती है। उदाहरण में देखें तो गांधार कला की बुद्ध प्रतिमा महात्मा बुद्ध के सिर्फ शारीरिक गठन को ही नहीं बल्कि उसके चरित्र के अनुरूप उसकी मुखाकृति और दिव्याभा को भी उत्कृष्टता के साथ प्रकट करती है। तत्पश्चात यह है कि उसका एक सशक्त भावात्मक पक्ष है। तो अगर इसको देखें तो अनामतता जो है वो अनामतता क्या है, भारतीय कलाकार अपनी प्रसिद्धि के लिए कलाकृतियाँ नहीं बनाता। पाश्चात्य कलाकारों के विपरीत वह पूरी लगन और श्रद्धा के साथ कलाकृति का निर्माण निर्माण तो अवश्य कर देता है, परंतु उसके साथ अपने नाम को जोड़ने पर विशेष ध्यान नहीं देता। बहुत कम भारतीय कलाकृतियों के साथ उसके कलाकार का नाम देखने को मिलता है, वह तो अपनी अनामता में ही संतुष्ट रहता है। अब हम बात करते हैं कि उपयोगी एवं ललित कला के अभेद। तो इसके अंतर्गत देखेंगे भारतीय कला परंपरा में शायद ही कहीं ऐसा दिखाई पड़ता है कि कोई कलाकृति विशेष सिर्फ कला की दृष्टि से ही उत्कृष्ट रही है, बल्कि उपयोग की दृष्टि से भी वह महत्वपूर्ण रही है। कलाकार पहले से यह निश्चित करके कलाकृति का सृजन नहीं करता कि उसका सिर्फ अमुक उपयोग होगा या कला के दृष्टि से वह अमर रचना होगी। वह तो सिर्फ कलाकृति का सृजन करता है, उसकी उपयोगिता एवं कलात्मकता का निर्धारण तो वास्तव में भारत में पाश्चात्य देशों के समान उपयोगी और ललित कलाओं में भेद करने की परिपाटी नहीं रही है। इन विशेषताओं के अलावा भारतीय कला की जनजीवन से घनिष्ठता भी एक उल्लेखनीय तथ्य है और कुछ कला पारिख इसे अस्वाभाविक और सामान्य समझ के बाहर की चीज़ सिद्ध करने का प्रयास करते हैं, लेकिन यह बात वास्तविकता से बहुत दूर है। भारतीय कला भारत के सभी लोगों के लिए है। तो दोस्तों इसके आगे चित्रकला की पूरी जानकारी आपको देंगे वीडियो में। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए और जो भी सुझाव देना है कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही साथ हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन करिए, फेसबुक पेज को भी ज्वाइन करिए। Thank you for watching my video.